आज हम करने वाले हैं क्लास फिफ्थ की यूनिट नंबर ट्वेल्व का worksheet number one. It is on percentage. तो आज हम समझेंगे कि परसेंटेज होती क्या है। ये मैंने जो जो यूनिट सेलेक्ट किया है ये DAV स्कूल्स में जो बुक्स लगी हुई हैं उनमें से है। आ, मैंने थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ की वीडियोस बनाई हैं जो DAV स्कूल्स में मैथ्स की बुक है उसके ऊपर। थर्ड एंड फोर्थ का सिलेबस कंप्लीट है, वो मैंने अपने यूट्यूब चैनल में डाल दिया हुआ है। आपको कोई यूनिट वर्कशीट आपको चेक करना हो, देखना हो, मेरा नाम लिखिए Rajiv Sharma, स्पेस लिख के क्लास, क्लास के बाद स्पेस लिख के क्लास का नंबर था थ्री फोर फाइव में से कुछ भी, उसके बाद यूनिट लिखिए, यूनिट लिखने के बाद स्पेस डाल के यूनिट का नंबर लिख दीजिए, फिर लिखिए वर्कशीट, वर्कशीट के बाद स्पेस डाल के वर्कशीट का नंबर लिख दीजिए। आपको बड़े आराम से मेरा वीडियो सर्च हो जाएगा। और अदरवाइज़ आपके पास रिक्वेस्ट है कि भी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उससे आपकी जो सब्सक्रिप्शन है उसमें चैनल दिख जाएगा और चैनल में सारी वीडियोस दिख जाएंगी। उसके बावजूद कोई अगर आपको पर्टिकुलर वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट्स में लिख दीजिएगा, मैं आपको लिंक भेज दूंगा। चलें शुरू करते हैं परसेंटेज को। परसेंटेज जो वर्ड आया है वो आया है परसेंट से, और परसेंट जो है वर्ड मैंने देखी है तो अलग अलग लिखा है, पर अलग लिखा है और सेंट अलग लिखा है। उसका रीज़न ये है कि पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि सेंट का मतलब क्या है। सेंट का मतलब होता है हंड्रेड। तो फिर परसेंट जो है वर्ड जो है, अब मैंने इसको जोड़ दिया है, इसका मतलब क्या हुआ कि हर हंड्रेड चीज़ के पीछे आपके पास कितनी कोई चीज़ है। मान लीजिए अगर मैं कहूँ कि हंड्रेड टॉफ़ीज़ हैं, उनमें से फोर्टी आपके पास हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हर हंड्रेड टॉफ़ी के पीछे आपके पास फोर्टी टॉफ़ीज़ हैं, तो that will means कि आपके पास फोर्टी परसेंट टॉफ़ीज़ हैं। तो इसको हमने लिखना हो तो कैसे लिख सकते हैं, हम इसको फोर्टी ओवर हंड्रेड भी लिख सकते हैं कि हर हंड्रेड टॉफ़ीज़ के पीछे फोर्टी आपके पास, या इसको हम फोर्टी परसेंट भी लिख सकते हैं। तो ये वैसे डॉट की जगह पे आपके यहाँ ज़ीरो बनाया हुआ तो आप इसको ज़ीरो भी लिख सकते हैं। तो परसेंटेज का जो साइन होता है वो ये साइन होता है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि भी फोर्टी ओवर हंड्रेड और फोर्टी परसेंट, मतलब अगर मेरे को फोर्टी परसेंट दिया गया हो तो मैं उसको इस फ्रैक्शन में लिखना हो तो मैं फोर्टी ओवर हंड्रेड लिखूंगा। तो परसेंटेज का मतलब कि हर हंड्रेड कोई भी चीज़ हो, अगर सौ चीज़ें हों मान लीजिए पेन ले लेते हैं, पेंसिल ले लेते हैं, तो हर सौ पेंसिल्स के पीछे आपके पास कितनी है, that will be the percentage जो हम जो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अब क्लास में मान लीजिए मान लीजिए बीस बच्चे हैं, उन बीस बच्चों के पास हर एक के पास ऐड अप करें तो अगर मान लीजिए हंड्रेड पेंसिल्स हैं सबके पास टोटल, किसी के पास छः होंगी, किसी के पास दस होंगी, किसी के पास दो होंगी, किसी के पास एक होंगी, तो टोटल मिला के बीस बच्चों के पास हंड्रेड पेंसिल्स हैं। तो अगर आपके पास सिर्फ एक पेंसिल हुई तो that will mean कि आपके पास सिर्फ वन परसेंट पेंसिल है उस पर्टिकुलर क्लास में जितने भी बच्चों के पास पेंसिल्स थी। तो परसेंटेज का जो हमारी रिक्वायरमेंट रहती है वो ये देखने के लिए रहती है कि भी अगर टोटल जितनी भी चीज़ें दुनिया में हैं, मान लीजिए हम ये बोलें कि इंडिया में जो मैन्युफैक्चरिंग होती है कार्स की, that is five percent of the total cars manufactured in the world. तो उसका मतलब ये होगा कि अगर सौ कारें बन रही हैं पूरी दुनिया में तो उनमें से पाँच इंडिया में बन रही हैं। तो परसेंटेज को हम इसलिए यूज़ करते हैं कि भी अब अगर एक्चुअल में अगर हम देखें तो कारें सौ तो नहीं बन रही होंगी ना, कारें तो लाखों में बन रही होंगी, तो उनमें से कुछ हज़ार हमारे यहाँ पे बन रही होंगी या कुछ लाख हमारे यहाँ पे बन रही होंगी। तो उसको इजीली समझने के लिए चीज़ को कि भैया इंडिया की कंट्रीब्यूशन कितनी है, हम उसको परसेंटेज में लिखते हैं। तो चलो अब जो है एक्सरसाइज शुरू करते हैं। तो एक्सरसाइज हमारे को मिली है वो ये दी गई है कि 55 ओवर 100 है, उसको हम कितने परसेंट लिख सकते हैं। तो that means कि यहाँ पे हर 100 आइटम्स के पीछे आपके पास 55 आइटम्स हैं, तो ये कितने परसेंटेज होगी, ये 55 परसेंट हो गई। हम ये जो फ्रैक्शन है जिसमें 100 अगर डिनोमिनेटर आ रहा है तो उसको हम परसेंटेज में लिख सकते हैं, पर शर्त क्या है, denominator has to be hundred। अगर नहीं है और अगर आप परसेंटेज में उसको कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपको उसको फिर डिनोमिनेटर को 100 लेके आना पड़ेगा। वो हम फर्दर जो है डिस्कशन अगर कोई आता है एक्सरसाइज तो उसमें करेंगे, देखेंगे कैसे होता है। पर अभी हमारे को सिर्फ इतना सीखना है कि अगर 100 डिनोमिनेटर है तो हम इसको 55 परसेंट या परसेंटेज में लिखना हो तो हम इस तरह से लिख सकते हैं। और इसको जब हमने बोलना होगा तो हम क्या बोलेंगे कि 55 परसेंट। अब उसी तरह से अगला क्वेश्चन क्या है, दिया गया है कि 41 और नीचे अब हमारे को इसमें ढूंढना है कि नीचे इसके 41 के क्या आएगा। और इक्वल टू में क्या दिया गया? 41 परसेंट। तो भाई जहाँ पे परसेंट वर्ड यूज़ हो गया तो that means कि हम इसको जब भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो हम नीचे इसके हंड्रेड लिखेंगे। मान लो 50 परसेंट लिखे आपको दिया गया तो इसको बड़े आराम से आप 50 ओवर हंड्रेड लिख सकते हैं। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है परसेंट का जो मीनिंग मैंने आपको बताया था कि सेंट का मीनिंग होता है हंड्रेड और पर मीन्स की हर हंड्रेड के पीछे कितनी चीज़। तो अगर 41 यहाँ पे दिया गया है और इक्वल टू में 41 परसेंट दिया गया है तो that means कि हर 100 आइटम्स के पीछे 41 आइटम्स आपके पास होनी चाहिए। तो 41 जहाँ पे ये साइन परसेंट का आ जाएगा तो नीचे आराम से आप 100 लिख सकते हो और उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो। अब अगले क्वेश्चन में क्या दिया है? फोर ओवर हंड्रेड। इसको अगर लिखना हो हमें परसेंटेज के फॉर्म में तो हम क्या लिखेंगे कि जी हर सौ आइटम के पीछे चार आइटम है तो that means कि फोर परसेंट आइटम्स हैं। तो यहाँ पे हम जब साइन लगाएँगे परसेंट का तो यहाँ पे फोर आ जाएगा because कि डिनोमिनेटर हंड्रेड है। अगर ये डिनोमिनेटर हंड्रेड ना होता तो फिर हम इसको फोर परसेंट कभी भी नहीं लिख पाते, हमें फिर डिनोमिनेटर को चेंज करना पड़ता इनटू हंड्रेड। अब अगला क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूँ बीच में से because ये सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपको समझ आ जाएँगे, सेम ही है, कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अब मैं कर रहा हूँ जी क्वेश्चन जिसमें मेरे को ऊपर नहीं कुछ दिया गया, नीचे हंड्रेड दिया गया और इधर इक्वल टू के बाद दिया गया है इलेवन परसेंट। तो इलेवन परसेंट भाई जहाँ पे इलेवन परसेंट ये साइन दिया गया हो तो मैंने आपको बोला है कि आप इस साइन की जगह पे इसको ओवर हंड्रेड आराम से लिख सकते हैं because percent means कि हर सौ आइटम्स के पीछे आपके पास कितनी आइटम्स हैं। तो इसको हम इलेवन ओवर हंड्रेड लिख सकते हैं। तो यहाँ हंड्रेड ऑलरेडी दिया गया है तो इसका मतलब मिस क्या था? मिस था इलेवन। तो यहाँ पे क्या आएगा? इलेवन। अब अगला क्वेश्चन जो है वो क्या है? 125 ओवर हंड्रेड दिया गया है। तो इसका मतलब अब क्या निकल के आएगा यहाँ, ये इक्वल टू क्या आएगा? देखो जहाँ पे भी डिवीजन जो है हंड्रेड से हो गई तो एक चीज़ याद रखिएगा, इसको मैं परसेंट लिख सकता हूँ। कितने परसेंट? जो ऊपर न्यूमरेटर दिया गया होगा। तो ये 125 परसेंट लिखा जा सकता है। अब आप कह सकते हो जी कि हम एक तरफ कह रहे हैं कि जी हर सौ चीज़ के पीछे आपके पास कितनी चीज़ है, तो यहाँ पे आपके पास 125 चीज़ें हैं। उसका मतलब क्या हो गया कि मान लीजिए टोटल 50 आइटम्स हैं, ठीक है, तो that means कि इसमें आपके पास 60 आइटम्स आपके पास होंगी या उससे ज़्यादा होंगी, 50 से ज़्यादा। वो कैसे होंगी, क्या होंगी, वो जब एक्चुअल लाइफ सिचुएशंस आएँगी हमारे सामने तो तब हम इसको करेंगे कैसे। अभी आपने कंफ्यूज नहीं होना है, अभी आपके लिए बड़ा सिंपल है कि जहाँ पे डिनोमिनेटर इज हंड्रेड आ गया मैं उसको परसेंट लिख सकता हूँ, और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा जो न्यूमरेटर में वैल्यू दी गई होगी। चलें अब अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। अब मैं कर रहा हूँ क्वेश्चन नंबर टू। उसमें क्या है कि in a box there are hundred chalks. तो पहली चीज़ क्लियर होगी, टोटल नंबर ऑफ चॉक्स कितनी है, hundred. Out of these sixty five chalks are blue and the rest are pink in colour. Hundred chalks में से 65 चॉक्स जो हैं वो ब्लू हैं, बाकी सारी की सारी जितनी भी हैं वो पिंक हैं। अब हमें कंप्लीट दी फॉलोइंग स्टेटमेंट हमें करना है, जिसमें अब हमें बताना है कि फ्रैक्शन ऑफ ब्लू चॉक्स कितनी है। तो भाई पहली चीज टोटल चॉक्स कितनी थी, that were hundred, ठीक। इसमें ब्लू चॉक्स कितनी है, they are sixty five, और बाकी जो हैं वो कितनी हैं, वो कौन सी हैं, वो है पिंक चॉक्स। तो वो कितनी अब होगी, आप सिक्स हंड्रेड में से सिक्सटी फाइव को अगर आप माइनस कर दोगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। यहाँ पे ज़ीरो है, इसको हेल्प चाहिए, हेल्प यहाँ से आने वाली है, ये ज़ीरो रह जाएगा, ये टेन हो जाएगा, फिर यहाँ से वहाँ पे वन कैरी होगा, ये नाइन रह जाएगा। टेन में से फाइव के फाइव और नाइन में से सिक्स के थ्री, तो पिंक चॉक्स कितनी है, थर्टी फाइव। अब हमारे को पहली चीज़ जो पूरी करनी है वो क्या करनी है जी, fraction of blue chalks. Fraction मांग रहे हैं जिसमें मतलब न्यूमरेटर होगा और एक डिनोमिनेटर होगा। अब फ्रैक्शन ऑफ ब्लू चॉक्स कितनी है, टोटल कितनी थी हंड्रेड, उसमें से ब्लू कितनी थी सिक्सटी फाइव, तो ये हो गई जी फ्रैक्शन हमारी। अब अगले पार्ट में हमारे से क्या पूछा गया है कि ये कितने परसेंट बनी। देखें जहाँ पे हंड्रेड आ गया तो उसकी जगह पे मैं ये साइन लिख देता हूँ और साथ में क्या लिखा जाएगा, न्यूमरेटर में जो लिखा था। तो ये कितने परसेंटेज बन गई, सिक्सटी फाइव परसेंट।
अगला पार्ट क्या है? नंबर ऑफ पिंक चॉक्स, वो हम ऑलरेडी ढूंढ चुके हैं। This that is 35, 100 total थी, 65 उसमें से ब्लू थी, तो बाकी जो थी पिंक थी, तो वो कितनी है? 35। अब आ जाओ फ्रैक्शन ऑफ पिंक चॉक्स, अब वो कितनी है? टोटल कितनी थी? 100, और पिंक कितनी थी उसमें से? That was 35। तो ये फ्रैक्शन क्या लिखी जाएगी? 35 ओवर 100। और परसेंटेज फॉर्म में अब इसको लिखना हो तो क्या, क्या लिखा जाएगा? देखो यहाँ पे 100 आ गया नीचे डिनोमिनेटर में, ये याद रखना नीचे आना चाहिए भाई। मैं ये परसेंटेज साइन यूज कर सकता हूँ, और साथ में क्या लिखा आएगा? जो न्यूमरेटर में दिया गया होगा। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है? 35। तो परसेंटेज में जब लिखना होगा तो क्या लिखूंगा मैं? 35%। Now with this I think we have, नहीं अभी और भी है, क्वेश्चन नंबर 3 भी है और 4 भी है। चलें शुरू करते हैं अब अगला। अब क्वेश्चन नंबर 2 का बी पार्ट क्या है कि अनुज हैड 100 स्टैम्प्स। चलो परसेंटेज के केस में एक चीज़ याद रख लेना, परसेंट में जो सेंट है that means 100। तो अगर हमें ऑलरेडी कोई चीज़ 100 दी गई है तो फिर परसेंटेज निकालना समझना बहुत आसान है। तो अनुज के पास टोटल स्टैम्प्स थी कितनी? 100। अब उन 100 स्टैम्प्स में से 32 are foreign stamps and the rest are Indian stamps. Find the percent of Indian stamps that Anuj had. तो यहाँ पे पहली बात है जी, टोटल स्टैम्प्स अनुज के पास कितनी है, पहले हम वो लिख लेंगे कि टोटल स्टैम्प्स कितनी थी 100। इसमें से फॉरेन जो स्टैम्प्स हैं वो कितनी है, they are 32। अब इसके बाद इंडियन स्टैम्प्स उसके पास कितनी होनी चाहिए, टोटल 100 है, 32 फॉरेन है, तो ये माइनस कर देते हैं, यहाँ पे 8 आ जाएगा, ये इधर कैरी होता जाएगा, या 9 रह जाएगा या 0 रह जाएगा। 10 में से 2 गए 8, 9 में से 3 गए 6।
तो जो इंडियन स्टैम्प्स हैं वो अनुज के पास कितनी है? 68। और टोटल कितनी है? 100। तो फिर जब हम स्टैम्प्स की बात करते हैं, percentage, percentage of Indian stamps जब बात करेंगे, जब बात करेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि आउट ऑफ 100 स्टैम्प्स 68 जो हैं इंडियन स्टैम्प्स हैं। तो अब इसको हम 68 ओवर 100 लिखेंगे या इसको हम 68% लिखेंगे। ये ज़ीरो लिखना ज़ीरो लिख लो, डॉट लिखना डॉट लिख लो। तो फिर हमारी ये जो आंसर निकल के आ रहा है वो क्या है? 68%। अब जो लास्ट क्वेश्चन है वो तो आपको खुद ही करना है। Here is a big square divided into 100 small squares. तो एक चीज़ जो हमारे लिए इजी हो गई है कि जो ये सारे के सारे स्क्वायर्स हैं they are 100 in number. अब 5 squares are shaded black to show 5%. तो out of these 100, 5 are black, which means कि ब्लैक जो बॉक्सेस हैं या स्क्वायर्स हैं वो 5% है। नाउ अब हमारे को क्या बोला गया है, now shade the squares to represent the following percent. तो इसमें अब हमारे को क्या क्या दिया गया है कि 45% have to be green, 6% have to be yellow and 20% have to be blue. तो देखिए जब परसेंट लिखा आ गया that means कि आउट ऑफ 100 इतने जो हैं ग्रीन कलर के होने चाहिए एंड आउट ऑफ 100 6 जो हैं येलो होने चाहिए एंड आउट ऑफ 100 20 जो हैं ब्लू होने चाहिए। तो अब चूंकि ये जो स्क्वायर्स हैं ये 100 स्क्वायर्स हैं, तो अगर हमें ग्रीन स्क्वायर्स बनाने हैं 45% तो सिंपल मतलब ये निकलता है कि हमें 45 स्क्वायर्स को ग्रीन कलर करना है और 6 स्क्वायर्स को येलो करना है एंड 20 स्क्वायर्स को हमें ब्लू करना है, and that will be our answer. तो with this we have finally come to end of this, uh, worksheet. Thanks for watching till the end. Request है शेयर कीजिए ताकि सब्सक्राइबर्स बढ़ें, सो that मैं फिर फुल फ्लेज इस एजुकेशन लाइन में आ सकूं। Thank you, thank you very much.